चलो तो कल भाई पासा स्टार्ट कर दिया था हमने, और पासा में जो कल बच्चे नहीं आए तो उसके लिए रिकैप दे रहा हूं मैं, ठीक है। तो पासा में हमने पढ़ा था कि पासा जो है एक घन की आकृति होती है जिसमें तीन विमाएं होती है। कितनी? तीन विमाएं होती है, ठीक है ना। तो उसमें कितनी सतह होगी? घन में कितनी सतह होती है? छह। जैसे घन में छह सतह होती है, ठीक उसी तरीके से पासे में भी कितनी सतह होती है? छह। क्लियर होगी बात? तो छह सतहों में से हमें केवल कितनी सरफेस दिखाई देती है? तीन सरफेस दिखाई देती है। यानी कि हम किसी भी पासे को किसी भी एंगल से देखते हैं तो हमेशा कितनी सरफेस दिखाई देगी? तीन सरफेस दिखाई देगी, तीन सतह दिखाई देगी। क्लियर होगी बात? और पासे में छह सतह होती है, छह में से कोई भी एक सतह हमेशा चार सतह से जुड़ी होती है, ठीक है ना, चार सतह से जुड़ी होती है। यानी कि मैं ये कह सकता हूं कि प्रत्येक सतह की जो पड़ोसी सतह होगी वे कितनी सतह होगी? चार सतह होती है। जो सतह जुड़ी नहीं होती वो हमेशा एक दूसरे के अपोजिट सरफेस होती है, अपोजिट सतह कहलाती है। यहां तक कोई दिक्कत तो नहीं, ठीक है ना। तो जो टॉप सरफेस होगी उसके विपरीत कौन सी होगी? बॉटम सरफेस होगी, कोई दिक्कत है ना। जो फ्रंट सरफेस होगी तो उसके जो विपरीत सतह होगी, अपोजिट सरफेस होगी, वो बैक सरफेस होगी, ठीक है ना। और जो राइट सरफेस होगी तो उसके जो अपोजिट होगी तो वो हमेशा कौन सी होगी? लेफ्ट सरफेस होगी। यहां तक कोई दिक्कत है तो बताओ, कोई डाउट? ठीक है ना। तो कल हमने पढ़ा था कि जो टाइप होंगे इसके क्वेश्चन के वो मिनिमम चार टाइप से सवाल पूछ सकता है। हो सकता है कि एक ही पासे की वो कितनी स्थिति दर्शाए, केवल एक स्थिति दर्शाए। हो सकता है वो एक ही पासे की कितनी स्थिति दर्शाए, दो स्थितियां दर्शाए। हो सकता है वो एक पासे की दो से ज्यादा स्थितियां दर्शाए। हो सकता है वो एक ही पासे को खोलकर दर्शाए। क्लियर होगी बात? वो डिपेंड टू करेगा क्वेश्चन टू क्वेश्चन तो कि वो क्वेश्चन कैसा दिया हुआ है, ठीक है ना भाई। तो चलिए, तो हमने स्टार्ट किया था कल कि अगर हम पढ़ेंगे तो हम पढ़ेंगे कहां से स्टार्ट करेंगे कि जब एक ही पासे की दो स्थितियां दर्शाई जाए। तो सबसे पहला पॉइंट यही लिख लो कि जब एक ही पासे की दो स्थितियां दर्शाई जाए, जब एक ही पासे की दो स्थितियां दर्शाई जाए, जब एक ही पासे की दो स्थितियां दर्शाई जाए, तो यहाँ पे क्या होगा कि जब एक ही पासे की दो स्थितियां दर्शाई जाती है तो यहाँ पे भी हमारे तीन केस बनते हैं, ठीक है ना। जब एक ही पासे की दो स्थितियां दर्शाई जाती है तो यहाँ पे हमारे तीन केस बनते हैं। Case first, case first, case second, case third, तो केस फर्स्ट होगा हमारा कि जहां पर एक ही पासे की दो स्थितियों में केवल एक डिजिट या एक लेटर या एक सिंबल कॉमन हो, ठीक है ना, तो इसको बोल दे, बोल देंगे हम वन कॉमन, ठीक है। और जब एक पासे की दो स्थितियों में दो डिजिट कॉमन हो या दो लेटर कॉमन हो या दो सिंबल कॉमन हो तो उसको बोलते हैं हम दो कॉमन, टू कॉमन। और जब कोई भी डिजिट या कोई भी लेटर या कोई भी सिंबल कॉमन ना हो तो उसको बोलते हैं हम नो कॉमन, ठीक है भाई। तो केस फर्स्ट हो गया वन कॉमन, केस सेकंड हो गया टू कॉमन, केस थर्ड हो गया हमारा नो कॉमन, ठीक है। तो हम जो सबसे पहले केस पढ़ेंगे वो केस फर्स्ट पढ़ेंगे। शुरुआत यानी कि हमारी जो होगी वो केस फर्स्ट से होगी, यानी कि जब एक ही पासे की दो स्थितियां दर्शाई जाए तो हम पढ़ेंगे केस फर्स्ट से शुरुआत करेंगे, ठीक है ना। तो देखिएगा केस फर्स्ट क्या होगा, केस फर्स्ट, केस फर्स्ट होगा वन कॉमन, वन कॉमन। तो यहाँ पे एक पासे की दो स्थितियां दर्शाई जाएंगी, एक ही पासे की दो स्थितियां इस तरीके से दर्शाई जाएगी, ठीक है ना। तो ये पहली स्थिति होगी, ये सेकंड स्थिति होगी, ठीक है ना। एक ही पासे की दो स्थितियां जिसमें कुछ नंबर मेंशन कर दो, जैसे कि तीन, चार, पांच, छह, एक, तीन, ठीक है। और यहाँ पे हमें निकालना है कि सभी सरफेस के अपोजिट सरफेस कौन सी सरफेस होगी, कि सभी सरफेस सभी सतह को अपोजिट यानी कि विपरीत सतह कौन सी होगी। तो सबसे पहले जो स्टेप होगा हमारा वो ये होगा कि सबसे पहले हम ये चेक करते हैं कि इसमें कौन सी डिजिट कॉमन है, ठीक है ना, इसमें कौन सी डिजिट कॉमन है, ठीक है ना। तो यहाँ पे तीन चार पांच और यहाँ पे क्या है तीन छह एक, कॉमन क्या है तीन, तो हमें यहाँ पे तीन कॉमन दिखाई दिया, तीन कॉमन दिखाई दिया। तो जो डिजिट कॉमन होती है, जो डिजिट कॉमन होती है उससे हम हमेशा क्लॉकवाइज डायरेक्शन में इस तरीके से चलते हैं। जो डिजिट कॉमन होती है तो हमेशा किस डायरेक्शन में चलना है, उसी डिजिट से क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, यानी कि घड़ी की सुई की दिशा में चलना है, घड़ी की सुई की दिशा में चलना है, ठीक है ना। तो तीन से स्टार्ट करोगे पहले वाली में तीन, तीन के बाद चार, चार के बाद क्या आएगा पांच, ठीक। अब फिर से तीन से स्टार्ट करोगे तो तीन छह एक, लेकिन तीन ऑलरेडी आ चुका, तो तीन से अगला नंबर क्या है यहाँ पे छह, और छह से अगला नंबर क्या है एक, यानी कि मैंने यहाँ पे स्पेस छोड़ दिया। जो तीन है, तीन को मैं दो बार तो नहीं लिख सकता ना, क्योंकि एक पासे पर एक से लेकर छह तक अंक अंकित होते हैं, तो कोई भी नंबर रिपीट नहीं होता, ठीक है ना। तो तीन के लिए मैंने यहाँ पे क्या छोड़ दिया, स्पेस छोड़ दिया। तीन से अगला नंबर छह, छह के बाद क्या आया एक, यहां तक कोई दिक्कत तो नहीं किसी को। तो ये बताओ एक से छह तक अंक अंकित है तो कौन सा नंबर अभी बचा हुआ है, दो बचा हुआ है तो यहाँ पे क्या आ गया, दो आ गया, कोई दिक्कत तो नहीं। तो ये सारे के सारे जो हैं ये एक दूसरे के अपोजिट है, सारे के सारे सरफेस क्या है, एक दूसरे के अपोजिट है। तीन दो के अपोजिट है और दो तीन के अपोजिट है, चार छह के अपोजिट है और छह चार के और पांच एक के और एक पांच के अपोजिट है। यहां तक बताओ कोई दिक्कत है क्या किसी को? सबका अपोजिट सरफेस निकालना आगे तुमसे, ठीक है ना। यहां तक कोई दिक्कत तो नहीं? अगर यहां तक कोई दिक्कत नहीं है तो मुझे सवाल नंबर एक यहां से शुरुआत कर रहा हूं मैं, ठीक है ना, क्वेश्चन नंबर एक अब बताना किस तरीके से, ठीक है ना। तो एक ही पासे की दो स्थितियां दर्शाओ अपनी कॉपी पे, एक ही पासे की दो स्थितियां। तो ये एक पासे की पहली स्थिति होगी, ये एक ही पासे की दूसरी स्थिति होगी। इसमें कुछ नंबर मेंशन कर देते हैं, ठीक है, जैसे कि एक दो छह, एक दो छह, और इसमें लिख दिया मैंने पांच तीन दो, पांच तीन दो। और मैं पूछना चाहता हूं कि तीन का अपोजिट क्या होगा, तीन का अपोजिट क्या होगा ये बताना है भाई, तीन का अपोजिट क्या होगा, ठीक है ना, तीन का अपोजिट क्या होगा। एक हो गया, तो सिंपल वही काम करना है भाई। तो सबसे पहले हम क्या पता करेंगे कि इसमें कौन सी डिजिट कॉमन है, कौन सी डिजिट कॉमन है। तो क्या डिजिट कॉमन है, दो कॉमन है यहाँ पे, यहाँ पे भी दो है दिखाई दे रहा है और यहाँ पे भी दो दिखाई दे रहा है। तो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में चलोगे दो से, और यहाँ भी दो से क्लॉकवाइज डायरेक्शन में ही चलना है। तो दो से स्टार्ट किया, दो छह एक, तो पहली स्थिति में दो छह क्लॉकवाइज डायरेक्शन में लिख दिया। उसके बाद यहाँ पे दो को वापस नहीं लिखोगे, स्पेस छोड़ दोगे, तो पांच और तीन, पांच और तीन। तो क्या पूछ रहा था तुमसे अभी, क्या पूछ रहा था, तीन के अपोजिट, तो तीन के अपोजिट क्या होगा, एक होगा, और एक के अपोजिट क्या होगा, तीन होगा। और यहाँ पे क्या बच गया, चार, तो दो के अपोजिट चार, चार के अपोजिट दो, छह के अपोजिट पांच, पांच के अपोजिट छह, एक के अपोजिट तीन, तीन के अपोजिट एक। यहां तक बताओ कोई दिक्कत है क्या, समझ में आ रही बात, ठीक है। अब एक तरीका और है अपोजिट निकालने का, अब वो भी देख लो। अगर मैं ये मिटा दूं यहां से, इस इससे ना करके हम डायरेक्ट अगर करना चाहे तो किस तरीके से करोगे देखना। अगर मैं तुमसे पूछ लूं यहाँ पे चार का अपोजिट बताइए क्या होगा, तो हमें पता है कि चार का अपोजिट ना तो कभी तीन हो सकता ना कभी पांच हो सकता। चार का अपोजिट ना तो कभी तीन हो सकता और ना ही कभी पांच हो सकता। तो यहाँ पे देखना जरा, चार का अपोजिट निकालना तो यहाँ तो चार है ही नहीं, है ना। अगर यहाँ पे भी चार होता तो मैं एलिमिनेट कर लेता कि कौन सा अपोजिट नहीं होगा। क्लियर होगी बात। तो एक तरीका यह है कि अगर चार का अपोजिट निकालना है तो सबसे पहले क्या पता करोगे कि कॉमन डिजिट क्या है, कॉमन डिजिट क्या है। तो तीन कॉमन है, तीन से एक बार क्लॉकवाइज चलने पर चार मिला क्या, तीन से एक बार क्लॉकवाइज चलने पर चार मिला क्या? तो यहाँ पे कॉमन डिजिट से एक बार इधर चल दो तीन से, तो क्या मिल गया? छह मिल गया। तो चार का अपोजिट क्या आ गया? छह आ गया कि नहीं? बात समझ में आई? इस तरीके से भी एक बार चलने से भी हम निकाल सकते हैं, ठीक है। अगर मुझे निकालना है पांच का अपोजिट, तो कॉमन डिजिट से कितनी बार चले? एक बार, फिर दो बार, दो बार चले, तो पांच का अपोजिट निकालना है तो दो बार चले ना कॉमन डिजिट से, तो इधर भी कॉमन डिजिट से तुम्हें दो बार चलना पड़ेगा। दो बार चले कितना आया? एक, तो पांच का अपोजिट क्या आ गया? एक आ गया। कोई दिक्कत तो नहीं। और अगर तुमसे पूछ लिया जाए कि जो कॉमन डिजिट है, जो कॉमन डिजिट है उसी का अपोजिट क्या होगा, तो तुम यहाँ पे इस तरीके से एलिमिनेट कर सकते हो कि तीन का अपोजिट मैं अगर पूछता हूं तो तीन का अपोजिट कभी चार होगा क्या? तीन का अपोजिट कभी पांच होगा क्या? तो तीन का अपोजिट ना तो कभी चार हो सकता, ना कभी पांच हो सकता, तीन का अपोजिट ना कभी छह हो सकता, ना कभी एक हो सकता, तो बचा कौन? दो। तो इसका मतलब तीन का अपोजिट दो है और दो का अपोजिट तीन है। तो इस तरीके से भी हम निकाल सकते हैं। कोई दिक्कत है तो बताओ मुझे। बात समझ में आ रही? कोई डाउट तो नहीं किसी को? ठीक है। एक तरीका तो ये है कि सब कुछ लिख लो इस तरीके से, सारा सब कुछ सबका पता लग जाएगा एक साथ, ठीक है। एक तरीका ये है कि हम क्या कर सकते हैं भाई, हम ये कर सकते हैं कि सबसे पहले हम कॉमन डिजिट पर फोकस करेंगे। किस पे? कॉमन डिजिट पर फोकस करेंगे। कर लिया। मैं तुमसे पूछ लूं कि छह का अपोजिट बताओ, तो कॉमन डिजिट को पकड़ो, कॉमन डिजिट को पकड़ो, एक बार चले तो छह मिला, तो इधर भी एक बार चलो तो पांच मिला, तो छह का अपोजिट डायरेक्ट क्या हो जाएगा? पांच हो जाएगा। कोई दिक्कत तो नहीं किसी को, ठीक है ना। अगर मैं पूछ लूं कि एक का अपोजिट क्या होगा, तो दो बार चलने पर एक मिला कि नहीं, दो बार चलने पर एक मिला कि नहीं, तो कॉमन डिजिट से दो बार चलो, इधर भी एक और दो, कितना आ गया? तीन। तो एक का अपोजिट कितना हो गया? तीन हो गया। एक का अपोजिट कितना हो गया? तीन हो गया। कोई दिक्कत तो नहीं। और अगर मैं पूछ लूं कि जो कॉमन डिजिट है उसी का अपोजिट क्या होगा, तो उसी का अपोजिट कभी एक नहीं हो सकता भाई। दो के साइड में एक रखा है तो कभी अपोजिट तो नहीं बन सकता ना। दो के साइड में छह रखा हुआ है तो कभी अपोजिट तो नहीं बन सकता ना। दो के साइड में पांच भी रखा हुआ है, कभी अपोजिट तो नहीं बन सकता ना। दो के साइड में तीन रखा हुआ है, कभी अपोजिट नहीं बनेगा, तो बचा क्या? चार। तो दो का अपोजिट इसका मतलब चार है। तो इस तरीके से भी हम देख, देख सकते हैं। कोई दिक्कत तो नहीं किसी को? समझ में आया? बोलो, कोई डाउट है किसी को अभी भी? रिपीट करना कोई बात? चले फिर आगे, चलिए फिर क्वेश्चन नंबर टू, क्वेश्चन नंबर दो देखो भाई। एक पासे की दो स्थितियां दर्शाइएगा, एक ही पासे की दो स्थितियां दर्शाइए।
ये पहली स्थिति है, ये दूसरी स्थिति है, ठीक है ना। एक ही पासे की दो स्थितियां। तो इसमें नंबर मेंशन कर दो ए बी एफ। यहाँ पे मैंने ए लिख दिया, यहाँ पे मैंने बी लिख दिया और यहाँ पे मैंने एफ लिख दिया। F D C, F D और सी, यहाँ पे मैंने सी लिख दिया। और मैं तुमसे पूछ लूं कि भैया एफ का अपोजिट बताइए क्या होगा, एफ का अपोजिट बताइए क्या होगा, तो बताइए क्या होगा, क्या होगा? ई, बिल्कुल ठीक है, ई बिल्कुल ठीक है। एफ का अपोजिट क्या होगा? ई होगा, ठीक है ना। तो हमें दिखाई दे रहा ना कि भाई कॉमन क्या है। सबसे पहले स्टेप हमारा क्या होगा, कॉमन क्या है, कॉमन डिजिट क्या है। तो हम बोलेंगे कि सर कॉमन डिजिट तो यहाँ पे एफ है, यहाँ पे भी क्या है, एफ है। तो एक तरीका तो है कि अगर तुम्हें एफ का अपोजिट निकालना है तो है सबका निकाल लो एक साथ। एक तरीका है कि एफ का ही निकालना है तो एफ ही दोनों तरफ कॉमन दिखाई दे रहा है, तो एफ का अपोजिट ना कभी ए हो सकता ना कभी बी हो सकता, एफ का अपोजिट ना कभी डी हो सकता ना कभी सी हो सकता, तो बचा कौन? ई बचा। बचा कौन? ई बचा। कोई डाउट है किसी को? समझ में आ रही बात यहां तक? क्लियर हुई बात यहां तक? तो एक तरीका तो था ये निकालने का, या फिर तुम सबको लिख लो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में लिख लो सबको क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, ठीक है ना। तो एफ ए बी, यहाँ पे एफ डी सी, तो डी और सी, एफ को दोबारा नहीं लिखना, बचा कौन? ई। तो सबका अपोजिट आ गया। एफ का अपोजिट ई है, ई का अपोजिट एफ है, ए का अपोजिट डी है, डी का अपोजिट ए है, बी का अपोजिट सी है, सी का अपोजिट बी है। सबका निकल गया एक साथ, कोई दिक्कत तो नहीं किसी को। अगर मैं पूछ लेता डायरेक्ट ही तुमसे कि ए का अपोजिट बताइए, ए का अपोजिट, तो कॉमन डिजिट पर फोकस करो। एफ से एक बार चलने पर ए मिला, तो यहां पे भी एक बार चल दो, एफ से एक बार चलोगे तो डी मिलेगा ना। कहां पे? एफ से एक बार चले ए, एफ से एक बार चले डी, तो ए का अपोजिट डी हो गया, ए का अपोजिट डी हो गया, यहां से भी डी आ रहा निकल के, ठीक है ना। अगर मैं पूछ लेता बी का अपोजिट बताइए, तो एक बार दो बार, कितनी बार? दो बार, तो एफ से एक बार और दो बार, कितनी बार? दो बार, तो दो बार चलने पर क्या मिलता है? बी, तो बी का अपोजिट क्या होगा? सी, बी का अपोजिट क्या होगा? सी। तो ऐसे निकाल लोगे, कोई दिक्कत तो नहीं किसी को, समझ में आ गया होगा, कोई डाउट तो नहीं किसी को, बोलो। तो अगर ये समझ में आ गया तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चले भाई। चलो क्वेश्चन नंबर तीन, क्वेश्चन नंबर तीन, एक ही पासे की फिर से दो स्थितियां दर्शाइए। क्वेश्चन नंबर तीन, एक ही पासे की दो स्थितियां दर्शाई गई है।
एक ही पासे की दो स्थितियां दर्शाई गई है और इसमें नंबर मेंशन कर देते हैं, ठीक है ना। एक तीन पांच, एक तीन पांच, चार पांच दो, चार पांच दो। तो इसमें पहला क्वेश्चन ये है कि चित्र फर्स्ट में निचली सतह पर कौन सी संख्या है। चित्र फर्स्ट में निचली सतह पर, निचली सतह पर कौन सी संख्या है, कौन सी संख्या है। सेकंड है मेरा क्वेश्चन कि चित्र सेकंड में निचली सतह पर कौन सी संख्या है। चित्र सेकंड में निचली सतह पर कौन सी संख्या है। ठीक है भाई, कौन सी संख्या है भाई, ये क्वेश्चन है। तो बताओ पहले क्वेश्चन का जवाब क्या होगा, दूसरे क्वेश्चन का जवाब छह, सबका आ गया भाई। तो पहला स्टेप क्या है हमारा, पहला स्टेप क्या है, कॉमन डिजिट। हमें पता करना पड़ेगा कि कॉमन डिजिट क्या है। तो एक तीन पांच चार पांच दो क्या है, पांच कॉमन है, पांच कॉमन है। जो कॉमन डिजिट होगी उसी से स्टार्ट करना क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। जो कॉमन डिजिट होगी उसी से स्टार्ट करना है क्लॉकवाइज डिजिट, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। तो पांच एक तीन, पांच एक तीन, पांच एक तीन, पांच दो चार, तो यहाँ पे दो लिख दिया, यहाँ पे चार, क्योंकि पांच को दोबारा तो नहीं लिख सकते, ठीक है ना। तो क्या बचा, छह, तो जो बचा हुआ है वो आ जाएगा यहाँ पे, ठीक है ना। तो चित्र फर्स्ट में निचली सतह पर कौन सी होगी ये बात जानना चाहता है। चित्र फर्स्ट में निचली सतह का मतलब है वो जानना चाहता है तीन के अपोजिट क्या होगी, क्योंकि अगर तीन टॉप सरफेस पे है तो टॉप सरफेस के जो अपोजिट होगा वो बॉटम सरफेस होगा, निचली सतह होगी, ठीक है ना। तो इसका मतलब ये जानना चाहता है कि तीन के अपोजिट क्या है, तो तीन के अपोजिट क्या दिखाई दे रहा, चार। तो तीन के अपोजिट है भाई चार, यानी कि हमारा इस सवाल का उत्तर आ गया चार। कोई दिक्कत? चित्र सेकंड में निचली सतह पर कौन सी सतह होगी, तो यानी कि इसका मतलब वो किसके अपोजिट पूछना चाह रहा है, पांच के अपोजिट पूछना चाह रहा है। तो पांच के अपोजिट पूछना चाह रहा है, तो पांच का अपोजिट क्या है यहाँ पे, छह। यहां तक बताओ कोई दिक्कत है क्या, यहां तक बताओ कोई दिक्कत है क्या? तो मैं एडवाइस यही दूंगा कि तुम इस तरीके से ही निकालना, पूरा सब कुछ निकाल के, क्लियर होगी बात, ठीक है ना। बार बार तुम्हें इस तरीके से क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घुमाने की जरूरत नहीं पड़ने की, ठीक है भाई। बाकी तुम्हारी मर्जी है, जैसा तुम्हें ठीक लगे वैसा कर लेना, जिस पे तुम प्रैक्टिस करोगे, कोई दिक्कत, ठीक है ना। चलो उतार लो इसको।
कर लिया नोट? चले अगले क्वेश्चन पे। तो चलो फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर चार। क्वेश्चन नंबर चार में फिर से एक पासे की दो स्थितियां दर्शाई है। क्वेश्चन नंबर चार, एक ही पासे की दो स्थितियां, एक ही पासे की दो स्थितियां दर्शाइए। ये पहली स्थिति है, ये दूसरी स्थिति है। इस बार में तो मैं ऑप्शन भी दूंगा, ए ऑप्शन, इसमें भी पासा ही है, ये बी ऑप्शन, इसमें भी क्या है भाई हमारा पासा ही है, ठीक। और ये सी ऑप्शन है, इसमें भी क्या है पासा है, डाइस है। और ये डी ऑप्शन है और इसमें भी क्या बना लो, पासा बना लो, यानी कि डाइस बना लो, ठीक है ना। ये चार ऑप्शन है हमारे पास। नंबर फिट कर दो इनमें, तो नंबर है एक तीन चार, एक तीन चार, तीन छह दो, तीन छह दो, ठीक। और इसमें कर दो चार पाँच छह, चार पाँच छह, और ये कर दो दो तीन पाँच, दो तीन पाँच, ये कर दो एक दो तीन, एक दो तीन, ये कर दो यहाँ पे एक चार पाँच, एक चार पाँच, ठीक, एक चार पाँच। तो क्वेश्चन मेरा ये है, क्वेश्चन मेरा ये है कि कौन सा विकल्प बनाया जा सकता है, यानी कि अगर एक पासे की दो स्थितियां दर्शाई गई है तो बताइए इनसे कौन सा पासा बनाया जा सकता है इन चार विकल्पों में से, ठीक है ना। तो ये है, देखते हैं अभी, बताइए भाई जल्दी बताओ। चलो ए ऑप्शन वाले हाथ खड़े करो पहले, बी, सी, डी, सबका डी है, चलो बहुत बढ़िया। तो आंसर है भाई डी, ठीक है। तो सबसे पहले क्या करोगे, इसमें देखो कॉमन डिजिट क्या है भाई, तीन, तो कॉमन डिजिट है भाई तीन, यहाँ पे कॉमन डिजिट क्या है तीन, तो तीन से क्लॉकवाइज डायरेक्शन में लिखना शुरू कर दो। इधर लिखोगे तीन चार एक, तीन चार एक, इधर लिखोगे छह दो, बच क्या गया पांच, सबका अपोजिट आ गया। तीन पांच का अपोजिट है, पांच तीन का अपोजिट है, ए चार छह का अपोजिट है, छह चार का अपोजिट है, एक दो का अपोजिट है और दो एक का अपोजिट है। अगर ये दोनों एक दूसरे के अपोजिट है इस तरीके से पांच तीन तीन पांच चार छह छह चार एक दो दो एक, अगर ये अपोजिट है तो ये कभी भी एडजेसेंट नहीं हो सकते, यानी कि संलग्न सरफेस पर नहीं आ सकते। बात समझ में आ रही? यहां तक कोई दिक्कत है क्या किसी को, कोई डाउट है? ठीक है, तो यहां पे देखिएगा चार और छह यहां पे क्या है भाई, एडजेसेंट हो रहे, यानी कि ये पास वाली सतह पे है, पास वाली सतह पे है, तो ये तो चार और छह तो चार और छह तो क्या है, एक दूसरे के अपोजिट है। अगर चार और छह एक दूसरे के अपोजिट है तो ये कभी भी एक साथ नहीं दिखाई दे सकते। बात समझ में आई? अगर चार और छह एक दूसरे के अपोजिट है तो ये कभी भी एक साथ नहीं दिख सकते। बात समझ में आई? इसलिए क्या हो गया, गलत हो गया। कोई दिक्कत तो नहीं। अब यहां पर देखिएगा, हमें पता है कि तीन और पांच एक दूसरे के अपोजिट है। अगर ये तीन पांच एक दूसरे के अपोजिट है तो ये एक साथ कभी नहीं दिखेंगे। बात समझ में आई? क्योंकि अगर तीन है तो तीन के अपोजिट नीचे पांच हो सकता था। बात समझ में आई? क्योंकि अगर दो सरफेस एक दूसरे के अपोजिट है तो हमेशा एक सरफेस दिखता है और एक सरफेस छिपता है। बात समझ में आई? एक सरफेस छिपता है और एक सरफेस दिखता है। बात समझ में आ रही है यहां तक? ठीक है ना। तो अगर यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा एक दो के अपोजिट है, तो अगर एक दो के अपोजिट है तो एक दो कभी भी एक साथ नहीं आ सकते, तो इसलिए भी गलत हो गया। बात समझ में आई? तो यहाँ पे चार का अपोजिट क्या है, छह, छह नीचे होगा भाई, ठीक। और यहाँ पे एक का अपोजिट क्या है, दो, दो उधर होगा, ठीक है ना, बैक सरफेस पे। और यहाँ पर राइट सरफेस पे पांच लिखा हुआ है, पांच का अपोजिट तीन है, तो लेफ्ट सरफेस पे हमारा तीन होगा। तो इसका मतलब डी ऑप्शन हमारा बिल्कुल करेक्ट जवाब होगा। कोई दिक्कत तो नहीं, ठीक है ना। तो इस बात को याद कर लो, नोट कर लो चाहे इस बात को कि दो विपरीत सतह, नोट करके लिख लो, दो विपरीत सतह कभी भी कभी भी एक साथ नहीं दिख सकते, दिख सकते। ठीक भाई, दो विपरीत सतह कभी भी एक साथ नहीं दिख सकते। हमेशा अगर एक दिखता है तो दूसरा छिपता है, ठीक है ना। तो लिख लो इस बात को भी, हमेशा अगर एक दिखेगा, अगर एक दिखता है तो दूसरा हमेशा छिपता है।
अगर आ, हमेशा अगर एक दिखता है तो दूसरा हमेशा छिपता है। यहां तक बताओ कोई दिक्कत है क्या? यहां तक समझ में आ रही बात? हम्म, क्लियर है? चलो आगे बढ़े। तो ये डी ऑप्शन हो गया, सबका समझ में आ गया क्यों हुआ, ठीक है। तो चलो फिर अगला क्वेश्चन लिखिए। क्वेश्चन नंबर कौन सा था? पांच। तो क्वेश्चन नंबर पांच देखिए भाई, क्वेश्चन नंबर पांच क्या है। एक पासे की दो स्थितियां बनाओ, एक ही पासे की दो स्थितियां, एक ही पासे की दो स्थितियां, और इसमें चार ऑप्शन बनाओ। Option A, option B, option C, option D, ठीक। नंबर फिट कर दो इसमें। A B E, A B E, D C B, ये है D B F, D E F, D E F, फिर है F A E, F A E, फिर है A B C, A B C, ठीक है ना। ये चार ऑप्शन है, इनमें से बताना है कौन सा सवाल का जवाब होगा। सी ऑप्शन कौन सा? सी आ गया, सबका सी आ गया क्या? तो फर्स्ट स्टेप हमारा क्या होगा? कॉमन, कॉमन क्या है भाई? बी कॉमन है, बी कॉमन है, तो कॉमन अगर बी है तो बी से क्लॉकवाइज चलोगे, बी से क्या चलोगे? क्लॉकवाइज चलोगे, ठीक है। बी ई ए क्या लिखोगे? बी ई ए लिख दिया भाई। इधर बी डी सी, तो डी और सी बच कौन गया?
एफ। कोई दिक्कत? तो भाई सबका अपोजिट आ गया, सबका अपोजिट आ गया यहाँ पे, ठीक है ना। अब हमें ये चेक करना है कि अगर दो अपोजिट सरफेस है तो कभी एक साथ नहीं दिखनी चाहिए। बात समझ में आई? उनमें से कोई एक दिखेगा तो दूसरा छिपेगा। तो हमें दिख रहा है यहाँ पे कि बी और एफ तो भाई एक साथ आ गए, हमें पता है कि बी एफ तो एक दूसरे के अपोजिट है, तो एक साथ तो नहीं दिख सकते ना ये, इनमें से कोई एक छिपेगा तो दूसरा दिखेगा, ठीक है ना। तो यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा तुम्हें ई और डी, तो ई और डी के आगे एक साथ आगे, हमें पता है कि ई और डी तो एक दूसरे के अपोजिट है, ठीक है ना। यहाँ पे दिख रहा होगा तुम्हें कि यहाँ पे ए सी के अपोजिट है ई डी का, और यहाँ पे क्या अपोजिट हो गया, ए और सी। तो ए और सी क्या है भाई, एक दूसरे के अपोजिट था, लेकिन यहाँ पे क्या दिख रहा, एक साथ दिख गया, तो इसलिए ये भी गलत हो गया, ये भी गलत हो गया, ये भी गलत हो गया। तो यहाँ पे एफ का अपोजिट क्या है भाई, बी, बी इधर हो सकता है बैक सरफेस पे, है ना। ई का अपोजिट क्या है भाई, डी, डी इधर हो सकता है लेफ्ट सरफेस पे, ठीक है ना, डी होगा ना ई का अपोजिट, तो डी इधर हो सकता है लेफ्ट सरफेस पे। ए का अपोजिट क्या है, सी, सी बॉटम सरफेस पे, तो यानी कि सी ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर है। कोई दिक्कत समझ में आ रहा, कोई दिक्कत तो नहीं किसी को? चलो आगे बढ़ो भाई। क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर छह, क्वेश्चन नंबर छह, तो बनाओ भाई एक ही पासे की तीन स्थितियां। क्वेश्चन नंबर छह में एक पासे की तीन स्थितियां बनाना। तो एक ही पासा है, उसकी हमारे सामने तीन स्थितियां होगी। पहली स्थिति, ये दूसरी स्थिति, ठीक, ये तीसरी स्थिति है। एक ही पासे की तीसरी तीन स्थितियां, ये पहली स्थिति है, ये दूसरी स्थिति है और ये तीसरी स्थिति है। और यहाँ पे हमारे पास चार, चार ऑप्शन है, ए, बी, सी और डी। पहले ऑप्शन में है दो तीन चार पाँच, दो, फिर है तीन, फिर है चार, फिर है पाँच। तो नंबर मैं फिट कर देता हूँ उसमें। नंबर क्या है यहाँ पे, नंबर है भाई एक दो तीन, एक दो तीन, फिर है तीन चार पाँच, तीन चार पाँच, ठीक है, फिर है छः पाँच और क्वेश्चन मार्क, ये हो गया भाई, ठीक है ना। बताओ जल्दी से, छः पाँच और क्वेश्चन मार्क। क्वेश्चन मार्क के जगह बताना क्या होगा।
चार, सबका चार आया, सबका चार आ गया भाई। चलो तो फिर चार आ गया तो सबका। ध्यान दो भाई, हमें क्या करना पड़ेगा, जब भी तीन स्थितियां हो या दो स्थितियां हो तो हम चेक यही करते हैं, पहले स्टेप यही होगा हमारा कि कॉमन क्या है। तो कॉमन क्या है, कॉमन क्या है भाई तीन, यहाँ पे क्या है कॉमन तीन, तो क्लॉकवाइज घूम जाओ, क्या हो जाएगा यहाँ पे तीन एक दो, यहाँ पे घूम जाओ चार पांच, बच कौन गया छह, तो यहाँ पे छह आ गया क्या। यहाँ तक बताओ कोई दिक्कत है क्या, सबका अपोजिट पता लग गया, कोई दिक्कत तो नहीं। अब मुझे एक बात बताओ, हमें ये बात तो पता ही है कि दो विपरीत सतह कभी एक साथ नहीं दिख सकती, है कि नहीं, कभी एक साथ नहीं आ सकते, ठीक है ना। तो मुझे ये बताओ, यहाँ पे ऑलरेडी पांच आया हुआ है, तो क्या यहाँ पे कभी पांच आ सकता है? हटा दिया मैंने इसको, ठीक है ना। ये बताओ यहाँ पे छह दिख रहा है, छह दिख रहा है तो छह तो ऑप्शन में है ही नहीं। अगर यहाँ पे पांच नहीं आ सकता तो पांच का विपरीत भी तो नहीं आ सकता। पांच का विपरीत क्या है दो। अगर पांच नहीं आ सकता तो पांच का पॉजिटिव भी नहीं आ सकता, क्योंकि दो विपरीत कभी एक साथ नहीं दिखेंगे। तो पांच नहीं आ सकता तो पांच का विपरीत भी नहीं आएगा, पांच का विपरीत है दो, तो दो भी नहीं आएगा। बात समझ में आ रही, कोई दिक्कत तो नहीं। अगर यहाँ छह है, छह नहीं आ सकता तो छह का विपरीत भी नहीं आएगा। छह का विपरीत क्या है तीन, तो तीन भी नहीं आएगा, तो बचा कौन, कोई दिक्कत। इस तरीके से करना है क्वेश्चन को एलिमिनेट करके। कोई डाउट हो तो मुझे बताओ, यहाँ तक कोई समस्या हो तो, ठीक है ना, कोई समस्या नहीं है। तो भाई यहाँ तक तो हमने सीख लिया, केस फर्स्ट हमारा क्लियर हो गया, केस फर्स्ट हमारा क्लियर हो गया, कोई दिक्कत तो नहीं। और भी है केस फर्स्ट में, और भी एक्सेप्शनल केस बनते हैं, लेकिन हमारा CTET का एग्जाम है, कोई एसएससी का एग्जाम नहीं है, तो इससे ज्यादा हमें पढ़ना भी नहीं है, ठीक है ना। तो केस सेकंड देखिएगा भाई, केस सेकंड क्या होगा। केस फर्स्ट समझ में आया, केस सेकंड, तो केस सेकंड में क्या था भाई, जहां टू कॉमन हो, क्या हो, टू कॉमन हो, टू कॉमन, टू कॉमन। अब टू कॉमन का मतलब है दो लेटर भी कॉमन हो सकते हैं, दो डिजिट भी कॉमन, कॉमन हो सकती है, या दो सिंबल भी कॉमन हो सकते हैं, ठीक है ना। टू कॉमन का मतलब ये हो गया, ठीक है भाई। तो तुम क्या करो, एक पासे की दो स्थितियां दर्शाओ जरा, एक पासे की दो स्थितियां दर्शाइएगा, एक ही पासे की दो स्थिति। तो ये पहली स्थिति होगी, ये दूसरी स्थिति होगी, और इसमें मैंने नंबर फिट कर दिए कुछ, और नंबर है हमारे एक तीन पाँच, एक तीन पाँच, ठीक है ना। इसमें है पाँच तीन चार, पाँच तीन चार, ये हो गए नंबर, ठीक है ना। तो यहाँ पे करना क्या होगा, ध्यान देना। सबसे पहला स्टेप हमारा यही होगा कि इसमें कॉमन क्या है। सबसे पहले स्टेप हमारा यही होगा कि कॉमन क्या है, ठीक है ना। तो ध्यान दो, यहाँ पे कॉमन क्या दिखाई दे रहा तुम्हें, एक तो पांच दिखाई दे रहा होगा, एक तीन दिखाई दे रहा होगा, पांच दिखाई दे रहा होगा और एक तीन दिखाई दे रहा होगा। तो इसका मतलब अगर ये टू कॉमन है तो इसमें दो ही कॉमन मिलेंगे, दो ही लेटर कॉमन मिलेंगे, दो ही सिंबल कॉमन मिलेंगे, दो ही डिजिट कॉमन मिलेगी, ठीक है ना। तो कॉमन तीन पांच हो गया भाई। तो जो कॉमन नहीं है, जो कॉमन नहीं है वो क्या है, एक, और यहाँ पे क्या है, चार। तो अगर हम दोनों में से कॉमन डिजिट को हटा दे तो जो शेष पार्ट बचेगा वो एक दूसरे के अपोजिट होगा। समझ रहे बात को? तो कॉमन डिजिट हटाने पर जो शेष भाग बचा वो क्या बचा, एक और चार। तो ये एक और चार एक दूसरे के अपोजिट होंगे। पहली बात तो यही होगी। बात समझ में आई? तो चार क्या होगा, एक का अपोजिट होगा, ठीक है ना। तो लिख लूं मैं इस बात को भी, कॉमन पार्ट को, कॉमन पार्ट को हटाने पर, हटाने पर जो बचेगा, जो शेष पार्ट बचेगा, जो रेस्ट पार्ट बचेगा, वही एक दूसरे के अपोजिट होगा। बात समझ में आई क्या? तो वही एक दूसरे के अपोजिट होगा। तो यहां तक तो क्लियर होगी बात भाई, ठीक है। अब मैं बात करूं अगर जो बाकी जो बचे, जैसे कि मैं बोल दूं चलो ठीक है, एक के अपोजिट चार आ गया, तो बाकी जो तीन के अपोजिट क्या होगा, पांच के अपोजिट क्या होगा, या चार के अपोजिट क्या होगा, या छह के अपोजिट क्या होगा, ये इस पर बात करेंगे अब हम, ठीक है ना। तो एक है, दो है, तीन है, चार है, पांच है और छह है। नंबर यही तो है भाई, एक दो तीन चार पाँच छह। तो इनके अपोजिट क्या क्या हो सकते हैं अब वो समझना, ठीक है ना। तो भाई एक के अपोजिट कभी तीन नहीं हो सकता, कभी पांच नहीं हो सकता, पहली बात तो यही है, ठीक है ना। तो एक के अपोजिट क्या हो सकता है फिर, है भाई चार ही होगा, लिख रहा ना, तीन पांच तो कॉमन आ गए, तो एक के अपोजिट क्या होगा, चार ही होगा। यहां तक तो बात समझ में आई। और चार के अपोजिट क्या होगा, एक होगा। तो यहां तक तो कोई दिक्कत है ही नहीं, ठीक है ना। तो उस कॉमन पार्ट को हटाने से जो बच बचेगा वही क्या बचेगा, वो एक दूसरे के अपोजिट बचेगा। यहां तक कोई दिक्कत तो नहीं किसी को, ठीक है ना। तो अगर मैं बात करूं दो के अपोजिट क्या होगा, दो के अपोजिट क्या होगा, तो दो हमें कहीं दिखाई दे रहा क्या, दो तो नहीं दिख रहा हमें, ठीक है ना। तो दो के अपोजिट फिर क्या होगा, देखो ना तो दो दिखाई दे रहा हमें, ना छह दिखाई दे रहा, तो दो के अपोजिट क्या हो सकता है बताओ जल्दी। दो के अपोजिट क्या क्या हो सकता है, क्या हो सकता है बताओ जल्दी।
पाँच भी हो सकता है और तीन भी हो सकता है, और और तो नहीं हो सकता ना भाई। हमें इसमें केवल दो सरफेस नहीं दिखाई दे रहे, क्योंकि एक तीन पांच भी दिख रहा है मुझे और चार भी दिख रहा है, तो हमें टोटल कितने सरफेस दिख रहे हैं भाई? चार सरफेस। तो दो सरफेस नहीं दिखाई दे रहा ना, या ना तो दो दिखाई दे रहा और न छह दिखाई दे रहा। बात समझ में आई? ना तो दो दिखाई दे रहा और ना ही छह दिखाई दे रहा। क्लियर होगी बात? तो एक और चार तो हो ही नहीं सकते दो के अपोजिट, क्योंकि एक और चार तो फिक्स हो चुके, तो बचे कौन दो के अपोजिट होने के लिए? छह भी नहीं हो सकता ना, क्योंकि छह पिछली तरफ है दो के साइड में, तो दो और छह तो एडजेसेंट हो गए, पड़ोसी हो गए। बात समझ में? दो और छह भी एक दूसरे के अपोजिट नहीं हो सकते, दो के अपोजिट एक भी नहीं हो सकता, दो के अपोजिट चार भी नहीं हो सकता, बच क्या गया? तीन या पांच। तो दो के अपोजिट या तो तीन होगा या फिर पांच होगा। बात समझ में? कंफर्म नहीं हो पा रहा कि तीन है या फिर पांच है। बात समझ में आई? दो के अपोजिट क्या होगा? या तो तीन होगा या फिर पांच होगा। अगर मैं बात करूं तीन के अपोजिट क्या होगा, तो तीन के अपोजिट या तो दो होगा या छह होगा। तीन का अपोजिट या तो फिर दो होगा या फिर छह होगा। बात समझ में आ रही है क्या? ठीक है ना। अगर मैं बात करूं चार के अपोजिट क्या होगा, तो पता है क्या होगा, फिक्स है, एक है। अगर मैं बात करूं पांच के अपोजिट क्या होगा, तो पांच के अपोजिट या तो दो होगा या छह होगा, या तो दो होगा या छह होगा। और अगर मैं बात करूं छह के अपोजिट क्या होगा, तो छह के अपोजिट क्या होगा भाई? या तो तीन होगा या पांच होगा। यहां तक बताओ कोई दिक्कत है क्या? ये बात तुम्हारे समझ में आई या नहीं आई? कोई दिक्कत? क्लियर होगी बात यहां तक? तो नोट करो फटाफट। तो कुल मिला के हमें ये बात पता चली भाई कि एक के अपोजिट चार हो गया, तो जो कॉमन होता है ना, कॉमन, कॉमन क्या बचा? तीन और पांच, यही तो है कॉमन। तो तीन और पांच के जो अपोजिट होगा ना, पता क्या होगा? जो मैं दिखाई नहीं दे रहा, जो मैं दिखाई नहीं दे रहा है, और दिखाई कौन नहीं दे रहा? दो छह, तो दो या फिर छह। तो यहां से हमने ये निष्कर्ष निकाल लिया, कोई दिक्कत तो नहीं, ठीक है, कि जो शेष बचा वो तो अपोजिट है ही एक चार के अपोजिट, लेकिन जो कॉमन डिजिट तुम्हें दिखाई दे रही है, अगर इनके अपोजिट की मैं बात करूं तो इनके अपोजिट वही होगा जो हमें दिख नहीं रहा, और दिख कौन नहीं रहा? ना तो दो दिख रहा ना छह दिख रहा। यहां तक बात समझ में आ रही? कोई दिक्कत तो नहीं किसी को? क्लियर होगी बात? नोट कर लिया सबने भाई? ठीक है, अगर नोट कर लिया तो अगला क्वेश्चन लिख दूं, लिखो। एक पासे की दो स्थितियां दर्शाओ, एक ही पासे की दो स्थितियां दर्शाइएगा।
तो एक ही पासे की दो स्थितियां दर्शाइएगा, A B E, A F B, A F B, ठीक है। तो ये पहली स्थिति है, दूसरी स्थिति है। तो यहां पे ये बताओ मुझे कॉमन क्या है भाई, कॉमन क्या है? ए और बी। कॉमन क्या है? ए और बी, ए और बी, ए और बी। तो यानी कि जो शेष बचा वो एक दूसरे के क्या होंगे, अपोजिट होंगे कि नहीं? तो यानी कि यहां से मुझे ये बात पता लगी कि ई का अपोजिट क्या होगा, एफ होगा, और एफ का अपोजिट क्या होगा, ई होगा। कोई दिक्कत तो नहीं? कॉमन क्या है? ए और बी। तो अगर मैं बात करूं ए और बी के अपोजिट क्या होंगे, तो जो हमें दिखाई नहीं दे रहे, दिखाई कौन नहीं दे रहे हैं? सी और डी। तो ये एक दूसरे के अपोजिट होगा कि नहीं? यहां तक कोई दिक्कत किसी को? कोई दिक्कत नहीं है। तो इसका मतलब अगर मैं बात करूं A B C D E और एफ की, तो ए का अपोजिट क्या हो गया भाई हमारा, या तो सी या डी। तो बी का अपोजिट क्या हो गया, सी या डी। डी का, सी का अपोजिट क्या हो गया, ए या बी। और डी का अपोजिट क्या हो गया, ए या बी। और ई का अपोजिट क्या हो गया, ई का अपोजिट फिक्स हो गया, एफ हो गया। और एफ का अपोजिट क्या हो गया, ई। तो सबका अपोजिट पता चल गया, कोई दिक्कत तो नहीं किसी को। तो इस तरीके से अगर दो डिजिट कॉमन हो तो इस तरीके से हम देखते हैं, कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं। क्लियर होगी बात यहाँ तक? अगर क्लियर होगी तो अब क्वेश्चन करना स्टार्ट करो। ये तो अभी कंसेप्ट ही चल रहा था एक तरीके से, ठीक है ना। तो क्वेश्चन बोल दूं तो एक पासे की दो स्थितियां दर्शाओ फिर से, एक पासे की दो स्थितियां नोट कर लिया तुमने ये सब। तो एक पासे की दो स्थितियां, क्वेश्चन यहां से शुरू होगा तुम्हारा क्वेश्चन। तो एक पासे की दो स्थितियां, ये पहली स्थिति है, ये हमारी दूसरी स्थिति है, ये पहली स्थिति है और ये हमारी दूसरी स्थिति है। एक पासे की दो स्थितियां। इसमें ऑप्शन भी है भाई चार। पहला ऑप्शन ये हमारा पहला ऑप्शन है, चार ही डाइस बनाओ ऑप्शन में भी, ए, ये दूसरा ऑप्शन हो गया, और ये हमारा तीसरा ऑप्शन हो गया, और ये हमारा चौथा ऑप्शन हो गया। ठीक है भाई, चार ऑप्शन हो गए। डाइस में भर लो, एक तीन पाँच, एक तीन पाँच, दो पाँच तीन, दो पाँच तीन, और इसमें लिखो एक दो तीन, इसमें एक दो तीन, इसमें लिखो तीन चार पाँच, तीन चार पाँच, और इसमें लिखो चार पाँच छः, चार पाँच छः, और इसमें लिखो चार दो तीन। ठीक है ना। तो ये बताओ तुम कौन सी डाइस बनाई जा सकती है इन दो एक ही पासे की दो स्थितियों का प्रयोग करके निम्नलिखित चार ऑप्शन में से कौन सी डाइस बनाई जा सकती है, ये बताना है भाई तुम्हें, जल्दी बताओ। डी ऑप्शन आ गया, सबका डी आ गया, कोई दिक्कत वाली बात, कोई समस्या नहीं। चलो फिर डी देखते हैं भाई। भाई सबसे पहले हमारा काम क्या होगा, सबसे पहले हमें देखना है कि डिजिट कॉमन क्या है। तो क्या कॉमन है भाई, पांच भी कॉमन है, तीन भी कॉमन है, पांच भी कॉमन है, तीन भी कॉमन है। तो एक दो क्या है एक दूसरे के अपोजिट। तो हमें ये बात पता लगी कि एक दो एक दूसरे के अपोजिट है। यहां तक कोई दिक्कत किसी को, यहां तक कोई समस्या? एक दो एक दूसरे के क्या है, अपोजिट है। तो इसका मतलब अगर एक दो एक दूसरे के अपोजिट है तो मैं ये कह सकता हूं कि एक दो एक साथ दिखेंगे नहीं। अगर एक दिखेगा तो दो छिपेगा, अगर दो दिखेगा तो एक छिपेगा। बात समझ में आ रही, कह सकता हूं इस बात को। तो मैं यहां पर देख रहा हूं कि भाई एक दो तो एक साथ आ गए, एक दो तो एक साथ आ गए, इनमें तो ये तो बात नहीं हो सकती कि भाई एक दिखने का, एक दिखेगा तो दूसरा छिपेगा ना, तो एक दो एक साथ नहीं आ सकते। इसका मतलब ए ऑप्शन हमारा गलत हो गया। ठीक है भाई, अब मैं यहाँ पे देख रहा हूं एक दो यहाँ पे कोई दिख ही नहीं रहा, क्योंकि मैंने कहा कि एक दो कभी एक साथ नहीं आ सकते। अगर एक दिखेगा तो दूसरा छिपेगा और दूसरा दिखेगा तो पहला छिपेगा। यहां तो दोनों ही छिप गए, यहां तो दोनों ही छिप गए। एक का दिखना तो जरूरी था ना, एक का दिखना क्या था, जरूरी था, तो इसलिए ये गलत हो गया। बात समझ में आई? क्योंकि दोनों छिप गए, यानी कि पिछली जो तीन सतह है उधर जाके वे एडजेसेंट हो गए। पिछली तीन सतह जो दिखाई नहीं दे रही ना, उधर जाके वे क्या हो गए, साइड में आ गए, अपोजिट नहीं कहलाएंगे। बात समझ में आई? तो इसका मतलब यहां से मैंने ये समझ लिया कि दो विपरीत सतह कभी भी एक साथ न तो दिख सकते और न कभी एक साथ छिप सकते। बात समझ में आई? अगर दोनों अपोजिट एक साथ छिप गए तो भी गलत, और दोनों अपोजिट सरफेस एक साथ दिख गए तो भी गलत। बात समझ में आई? तो यानी कि एक का दिखना जरूरी है, अगर एक दिखता है तो दूसरा छिपेगा, दूसरा दिखता है तो पहला छिपेगा। बात समझ में आई? कोई दिक्कत तो नहीं? तो यहाँ पे एक साथ छिप गए, एक दो तो गलत हो गया, यहाँ पे भी एक दो एक साथ छिप गया क्या, तो ये भी गलत हो गया। तो एक या दो में से एक का दिखना जरूरी है। अगर मुझे दो दिखता है तो एक छिपेगा, तो एक छिप रहा है, छिप रहा है कि नहीं? तो ये आंसर हो गया हमारा। चार ऑप्शन में से तीन ऑप्शन एलिमिनेट हो गए, तो बचा कौन सा? डी ऑप्शन। ये हमारा जवाब हो गया। कोई दिक्कत तो नहीं किसी को? समझ में आई बात यहां तक? तो नेक्स्ट क्वेश्चन लिखिएगा, फिर बोलूं क्या? चलो फिर नेक्स्ट क्वेश्चन। एक पासे की बनाओ दो स्थितियां, एक पासे की फिर से दो स्थितियां बनाओ, एक ही पासे की दो स्थितियां, पहली दूसरी, ठीक है ना। चार ऑप्शन है हमारे पास, चार ऑप्शन है। ये पहला ऑप्शन है ए ऑप्शन, ये दूसरा ऑप्शन है बी ऑप्शन, ये सी ऑप्शन है, और जी ये डी ऑप्शन है, ये हमारा डी ऑप्शन है। तो इसमें कुछ भर लो है। तो भाई A E F, A E F, E A B, E A, ये हो गया हमारा B, B D F option है, B D F, A E D, A E D, फिर है B A D, B A D, फिर है D C E, D C E, ठीक है भाई। तो बताओ इन दो पासों का प्रयोग करके कौन सा विकल्प बनाया जा सकता है, बताओ जल्दी। अच्छा देखते हैं अभी, बताओ जल्दी।
थर्ड। क्या थर्ड है सबका? क्या थर्ड है सबका? चलो एकता में ताकत है तो हमने भी थर्ड ही बता दिया, ठीक है ना। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कॉमन क्या है, ए और ई। ए और ई ये कॉमन है, तो मैं समझ गया कि इसका मतलब बी और एफ तो एक दूसरे के अपोजिट है। बी और एफ क्या है भाई, एक दूसरे के क्या है, अपोजिट है। तो ये दोनों ना तो एक साथ दिखने के ना एक साथ छिपने के, एक का दिखना जरूरी है तो दूसरे का छिपना भी जरूरी है, ठीक है ना। तो यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा बी एफ एक साथ दिख गए, तो बी एफ एक साथ अगर दिखे तो इसका मतलब ये बात गलत हो जाएगी। बात समझ में आ रही, ठीक है ना। तो यहाँ पर तुम बताओ ना तो बी दिखाई दे रहा ना एफ दिखाई दे रहा, दोनों के दोनों एक साथ छिप गए, तो ये भी बात गलत हो जाएगी क्योंकि पिछली तरफ जाके ये एडजेसेंट हो जाएंगे, पड़ोसी हो जाएंगे, गलत हो जाएगा, ठीक है ना। यहाँ पे बी और एफ में से किसी एक का दिखना जरूरी है, बी दिखता है तो एफ छिपा हुआ है तो ये आंसर हो सकता है, ठीक है ना। यहाँ पे बी और एफ कोई सा भी नहीं दिखाई दे रहा तो इसका मतलब दोनों एक साथ छिप गए, तो एक साथ छिप नहीं सकते, तो इसलिए ये गलत हो गया। तो अब सी ऑप्शन ही हमारा जवाब है। कोई दिक्कत, कोई डाउट, समझ में आया? नेक्स्ट क्वेश्चन बोल दूं, एक ही पासे की तीन स्थितियां दर्शाओ फटाफट। एक ही पासे की तीन स्थितियां, यहीं पर बना रहा मैं, एक ही पासे की तीन स्थितियां। ये एक पासा है और इसकी तीन स्थितियां हैं। एक ही पासे की तीन स्थितियां दर्शा ली होगी। ये पहला पासा, ये दूसरा, ये तीसरी स्थिति है, ठीक है ना। तो इसमें नंबर मेंशन कर दो, पहले में नंबर मेंशन है एक दो पाँच, एक दो पाँच, फिर है दो तीन पाँच, दो तीन पाँच, फिर है चार क्वेश्चन मार्क क्वेश्चन मार्क, ठीक भाई। ऑप्शन ए, बी, सी और डी। ऑप्शन ए में क्या है एक और तीन, ऑप्शन बी में क्या है दो और पाँच, ऑप्शन सी में क्या है दो और छः, ऑप्शन डी में क्या है भाई एक और छः। तो बताइएगा आंसर क्या दोगे। एक ही पासे की तीन स्थितियां दर्शाई गई है, तो दो क्वेश्चन मार्क है, दो क्वेश्चन मार्क को फिल करना है इन चार ऑप्शन में से।
डी, डी जवाब कित, कितनों का आया? डी कितनों का आ गया? डी, सी। चलो देखते हैं, अपना मैच कर लो आंसर। भाई सबसे पहले मुझे बताओ इन दोनों में कॉमन क्या दिखाई दे रहा? दो पांच, दो पांच। तो ये पक्की बात होगी कि एक तीन के अपोजिट है, एक तीन के अपोजिट है। यहां तक कोई दिक्कत कि एक तो भाई तीन के अपोजिट है और तीन किसके अपोजिट है? एक के। यहां तक तो कोई दिक्कत नहीं, किसी को कोई समस्या नहीं, पक्की बात है। तो मुझे एक बात बताओ, यहां पे तुम्हें चार दिखाई दे रहा है, अगर तुम्हें यहाँ पे चार दिखाई दे रहा है तो चार के अपोजिट क्या हो सकता है? चार के अपोजिट तो हमें देखना भी नहीं वैसे, ठीक है ना। तो एक और तीन देखो, एक और तीन एक दूसरे के अपोजिट है ना, तो ऑप्शन ए देखो, एक तीन एक साथ तो नहीं आ सकते ना, एक और तीन एक साथ तो नहीं आ सकते ना, क्योंकि एक और तीन दोनों क्या है, एक दूसरे के अपोजिट है, तो एक तीन एक साथ कभी नहीं आएंगे, तो गलत हो गया। अब यहाँ पे बताओ, अगर मैं दो पांच रख दूं तो दो पांच अगर यहाँ रख दिया जाए तो एक तीन एक साथ छिप जाएंगे ना, तो एक साथ छिप जाएंगे तो गलत हो जाएगा। अगर मैं यहाँ पे दो और छह रख दूं, दो और छह भी एक साथ रखने से एक तीन छिप जाएगा ना, तो अगर मैं यहाँ एक और छह रखता हूं तो एक तीन में से कोई एक दिखेगा, तो इसका मतलब क्या होगा, डी ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर होगा। कोई दिक्कत तो नहीं? एक ऑप्शन में मतलब एक और तीन में से किसी एक का दिखना जरूरी है ना, तो एक छह ही एक ऑप्शन ऐसा है जिसमें एक दिखेगा तो तीन छिप जाएगा। बात समझ में आई? कोई दिक्कत तो नहीं? तो जो लाइन लिखवाई मैंने ये बताई कि दो विपरीत सतह कभी भी ना तो एक साथ दिखने की ना कभी एक साथ छिपने की, दोनों में से किसी एक का दिखना जरूरी है, एक दिखेगा तो दूसरा छिपेगा और दूसरा दिखेगा तो पहला छिपेगा। कोई दिक्कत है यहां तक? ठीक है ना। तो लास्ट क्वेश्चन लिखिए, क्वेश्चन एक ही पासे की फिर से कितनी स्थिति दर्शाओगे? तीन, तीन, तीन दर्शाओ। हाँ, एक ही पासे की तीन स्थितियां दर्शाओ, एक ही पासे की फिर से तीन स्थितियां दर्शाओ। पहली स्थिति, दूसरी स्थिति और तीसरी स्थिति। ठीक है भाई, इसमें मेंशन कर दो पहले A B E, A B E, A E D, A E D, A question mark question mark. ठीक है भाई, तो ऑप्शन है ये ए बी सी और डी, चार ऑप्शन है। तो C F, A C, B D, और बी एफ, इनमें से कोई सा एक आंसर है, बताइएगा जरा जल्दी, बताओ जल्दी। हम्म, डी। चलो देख लो, चेक कर लो भाई अपना आंसर। सबसे पहले तुम्हारा काम क्या होगा, कॉमन डिजिट छांटना। ए ए ई ई, तो बी क्या है एक दूसरे के अपोजिट, तो बी और डी एक दूसरे के अपोजिट है, न तो कभी एक साथ दिखेंगे न कभी एक साथ छिपेंगे। क्लियर। अगर मैं यहाँ पे सी और एफ को रख देता हूं तो बी और डी एक साथ छिप जाएंगे, इसलिए गलत हो गया। अगर मैं यहाँ पे ए और सी को रख देता हूं तो ए दो बार रिपीट हो जाएगा क्या, तो ए तो दोबारा नहीं आ सकता। क्लियर होगी बात। अगर मैं यहाँ को यहाँ पे बी और डी एक साथ रख देता हूं तो बी और डी दोनों एक दूसरे के अपोजिट है, कभी भी एक साथ नहीं दिखेंगे, एक छिपेगा जरूर। अगर मैं यहाँ पे बी रखता हूं तो एफ को, अगर मैं बी और एफ रखता हूं तो डी छिप गया, तो इसका मतलब डी ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर हो गया। कोई दिक्कत? एक और लिख लो लास्ट क्वेश्चन। कोई दिक्कत तो नहीं भाई? लिखो क्वेश्चन, एक ही पासे की तीन स्थितियां दर्शाओ फटाफट, एक ही पासे की तीन स्थितियां। तो लास्ट है ये, एक ही पासे की तीन स्थितियां दर्शाई भाई, एक दो तीन, एक ही पासे की हमारी तीन स्थितियां हुई। तो एक दो छह, एक दो छह, छह दो पांच, छह दो पांच, फिर है पांच क्वेश्चन मार्क, क्वेश्चन मार्क, ठीक। Option is this, A B C और डी। ऑप्शन है एक कॉमा दो, ऑप्शन है एक और तीन, ऑप्शन है एक चार, ऑप्शन है भाई तीन चार। इनमें से कोई एक आंसर है, इनमें से कोई एक आंसर है। लास्ट क्वेश्चन है, ये टाइप खत्म हो जाएगा तुम्हारा। फिर कल, कल ये कोशिश करूंगा मैं, कल ये पूरे ही चैप्टर खत्म हो जाए तुम्हारा डाइस का।
हम्म, डी कितनों का आ गया? डी सबका आ गया भाई, क्लियर है भाई? डी क्लियर हो गया तो बिल्कुल ठीक है भाई। ध्यान दो, सबसे पहले पता करोगे कॉमन क्या है, दो और छह, दो और छह कॉमन है, तो एक किसके अपोजिट, पांच के अपोजिट हो गया। तो मैं पता लग गया कि एक पांच के अपोजिट है और पांच एक के अपोजिट है, तो इसका मतलब मैं कह सकता हूं कि एक पांच में से कोई एक दिखेगा, एक पांच में से कोई एक ही दिखेगा तो दूसरा छिपेगा। तो मैं देख रहा हूं यहाँ पे पांच तो आ रहा है यहाँ पे, तो इसका मतलब एक नहीं आ सकता, कभी भी एक नहीं आ सकता। तो यहाँ पे एक दो तो कभी नहीं आएगा, एक तीन है, एक तीन कभी नहीं आएगा क्योंकि एक आ जाएगा, एक चार है तो एक तो आ ही नहीं सकता ना कभी भी इसके बराबर में, गलत। तो आंसर क्या बचा, तीन चार। कोई दिक्कत, समझ में आ गया, ठीक है ना। तो भाई ये हमारा, अ, दो टॉपिक खत्म हो गए इसमें पासे में। तो कल कोशिश करी जाएगी कि ये चैप्टर ही खत्म हो जाए तुम्हारा, वरना एक क्लास में और खत्म हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए, जय हिंद, जय भारत।